जय हिंद सभी फौजी भाइयों का हार्दिक स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Army Wallah पे। जितने भी दोस्त इंडियन आर्मी की तैयारी करें उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जीके जीएस चले तो आप जुड़ जाएगा। एक बार सेशन को लाइक शेयर कर दीजिएगा, अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर वन है आपके स्क्रीन पर, संशोधित मूल्य वर्धित कर का संबंध किससे है? संशोधित मूल्य वर्धित कर का संबंध किससे है? बिक्री कर से, धन कर से, आयकर से या फिर उत्पाद शुल्क से। आपको इसका आंसर करना है दोस्तों। आपका प्रैक्टिस सेट नंबर दस है तो आप लोग पूरे क्वेश्चन का अटेंड करना और बताना आप लोगों ने कि स्कोर कितना किया। क्वेश्चन नंबर एक का राइट आंसर क्या होगा? बिक्री कर, जो कि क्या संशोधित मूल्य वर्धित कर क्या है, एक बिक्री कर है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दो, चोल साम्राज्य का अंत किसने किया था? मोहम्मद गजनी ने, मोहम्मद गौरी ने, मलिक काफूर ने या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों करेक्ट आंसर आप क्या क्या बनेगा? Option number D. अगर ऑप्शन नंबर डी इनमें से कोई नहीं तो पूछोगे आप भैया कौन क्या बनेगा? तो दोस्तों इनका चोल साम्राज्य का अंत किसने किया था? तो यादव वंश ने किया था, यादवों ने किया था, यादव वंश ने जो कि क्या किया था, यादव वंश और होयस वंश जो कि मिलकर क्या किया था, चोल साम्राज्य का अंत किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन। क्वेश्चन नंबर दो सौ तीन है कि महात्मा गांधी ने असहयोग आंदोलन किस वर्ष शुरू किया था? उन्नीस सौ बीस, उन्नीस सौ उन्नीस, उन्नीस सौ बाईस या उन्नीस सौ, इनमें से कोई नहीं। आपको इसका आंसर करना है। करेक्ट आंसर क्या बनेगा आपका? आपका राइट आंसर होगा उन्नीस सौ बीस। उन्नीस सौ बीस में क्या किया था महात्मा गांधी ने? असहयोग आंदोलन चलाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे यही में है कि भारत छोड़ो भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत किस सन में हुई थी? आपको इसका कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन आपका क्वेश्चन नंबर फोर है कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? सिडनी, कैनबरा, तस्मानिया या इनमें से कोई नहीं। आपको इसका आंसर करना है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी क्या है? सिडनी, कैनबरा, तस्मानिया या इनमें से कोई नहीं। दोस्तों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपका है तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर चार का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी, कैनबरा, जो कि क्या है, ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पे स्थित है? आपको इसका आंसर करना है, ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पे स्थित है। जितने भी दोस्तों का पंद्रह जनवरी का पंद्रह जनवरी को पेपर है तो आप लोग तहे दिल से लग जाइए आप लोग तैयारी में। तो दोस्तों करेक्ट आंसर इसका क्या होगा? ग्रीन पार्क स्टेडियम कहाँ पे स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर पाँच का राइट आंसर होगा कानपुर। ऑप्शन ए आपका Kanpur, option A green park stadium Kanpur, जो कि कहाँ पे पड़ता है? उत्तर प्रदेश में पड़ता है, वो यूपी में आपका पड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन आपका यहाँ पे है कि उन्नीसवां दो हज़ार बाईस का एशियन खेल कहाँ पे खेला गया? आपको इसका आंसर करना है, उन्नीसवां दो हज़ार बाईस का एशियन खेल कहाँ पे खेला गया? टोक्यो जापान, नई दिल्ली, जकार्ता इंडोनेशिया या फिर हमजो चीन। आपको इसका आंसर करना है। क्वेश्चन नंबर सिक्स आपके स्क्रीन पे है। तो दोस्तों करेक्ट आंसर होगा हम जो ऑप्शन डी आपका राइट आंसर होगा, चीन में खेला गया, जो कि क्या है उन्नीसवां दो हज़ार बाईस का एशियाई खेल, जो कि कहाँ खेला गया? चीन में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन आपका यहाँ पे आपको इसका आंसर करना है कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा जीव सबसे पहले अंतरिक्ष पर भेजा गया था? चूहा, कुत्ता, बिल्ली या फिर शेर? चूहा, कुत्ता, बिल्ली या फिर शेर। आपको इसका आंसर करना है क्वेश्चन नंबर सात का। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर सात का राइट आंसर होगा आपका यहाँ पे कुत्ता। अगर आपसे पूछा जाएगा उस कुत्ते का क्या नाम था, दोस्तों वो कुत्ता एक कुतिया थी जिसका नाम था लारा। लारा आपका करेक्ट आंसर यहाँ पे होगा option number B. Next question है, मणिक पत्रा, मणिक बत्रा किस खेल से संबंधित हैं? आपको इसका आंसर करना है मणिक बत्रा किस खेल से संबंधित है? कुश्ती, टेबल टेनिस, बैडमिंटन या फिर लॉन टेनिस। आपको इसका आंसर करना है क्वेश्चन नंबर आठ है। तो दोस्तों करेक्ट आंसर बनेगा टेबल टेनिस, जो कि क्या है, कड़िका बत्रा जो कि आपका टेबल टेनिस से संबंधित है। ऑप्शन बी राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नौ। दोस्तों क्वेश्चन नंबर नौ है कि भारत के द्वारा बनाया गया यूएवी का नाम क्या है? भारत द्वारा बनाया गया यूएवी का नाम क्या है? उड़ान, निशांत, मैत्री या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। आपको इसका आंसर करना है। तो क्वेश्चन नंबर नौ का राइट आंसर होगा Nishant, option B right answer होगा। क्या होगा? भारत के द्वारा बनाया गया, गया यूएवी का नाम क्या है? तो निशांत है। आप लोग यहाँ पे करेक्ट आंसर करेंगे option number B. Next question है, फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना, इबादत खाना किसने बनाया? औरंगजेब ने, शाहजहां ने, जहांगीर ने या फिर अकबर ने? फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना किसने बनाया था? औरंगजेब, शाहजहां, जहांगीर या फिर अकबर, या फिर अकबर। तो क्वेश्चन नंबर दस का राइट आंसर होगा ऑप्शन डी अकबर ने। अकबर आपका सही आंसर होगा अकबर। अकबर यहाँ पे आपका करेक्ट आंसर बनेगा। फतेहपुर सीकरी में इबादत खाना जो कि अकबर के द्वारा बनाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? आप सबके लिए बहुत ही इस जो कि सिंपल सा क्वेश्चन है, विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? अट्ठाईस फरवरी, पच्चीस फरवरी, बारह जनवरी या फिर छब्बीस मार्च को, या फिर छब्बीस मार्च को। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे है छब्बीस मार्च को। तो करेक्ट आंसर आपका बनेगा अट्ठाईस फरवरी, ऑप्शन ए राइट आंसर होगा, जो कि क्या होगा कि अट्ठाईस फरवरी को विज्ञान दिवस मनाया जाता है। आपका करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉटलाइन क्या है? हॉटलाइन क्या है? एक विद्युत तार, एक दूरसंचार कड़ी, हाई डिस्क या फिर मोडेम। आपको इसका आंसर करना है। तो क्वेश्चन नंबर बारह का राइट आंसर बनेगा एक दूरसंचार कड़ी। हॉटलाइन क्या है दोस्तों? एक दूरसंचार कड़ी, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर यहाँ पे बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? बुल फाइटिंग किस देश का राष्ट्रीय खेल है? जापान, कनाडा, स्पेन या फिर यूएसए का, या फिर यूएसए का। क्वेश्चन नंबर चौदह, तेरह, सॉरी, क्वेश्चन नंबर तेरह का राइट आंसर क्या है? बुल फाइटिंग का संबंध किस राज्य, जो कि आपका किस राज्य से, देश से है? तो बुल फाइटिंग जो कि क्या होगा? ऑप्शन सी आपका राइट आंसर होगा। स्पेन का जो कि राष्ट्रीय खेल क्या है? बुल फाइटिंग। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि आपका भारत का राष्ट्रीय खेल क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे चौदह कि निम्नलिखित में से निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पे मनाया जाता है? निम्नलिखित में से कौन सा त्यौहार त्यौहार पैगंबर मोहम्मद के जन्मदिन पे मनाया जाता है? ईद उल जुहा, मुहर्रम, ईद उल फितर या फिर ईद उल मिलाद। ईद उल मिलाद आपको इसका आंसर करना है। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर चौदह का राइट आंसर होगा option D, Eid ul Milad option D right answer होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जली जलिट्टू किस खेल जलिट्टू खेल किस राज्य से में मनाया जाता है? जलिट्टू खेल किस राज्य में मनाया जाता है? कर्नाटक, केरल, आंध्र प्रदेश या फिर तमिलनाडु या फिर तमिलनाडु। तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी तमिलनाडु आपका राइट आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एसआई पद्धति एसआई पद्धति में बिजली की इकाई क्या है? एसआई पद्धति में बिजली की इकाई क्या है? तो करेक्ट आंसर क्या बनेगा आप लोग? ऑप्शन ए है ampere, B coulomb, C ohm, D आपका म्यू। तो राइट आंसर बनेगा क्वेश्चन नंबर सोलह का ऑप्शन ए एम्पियर। एम्पियर आपका करेक्ट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि दर्पण के मध्य दर्पण के मध्य भाग को किस नाम से जाना जाता है? दर्पण के मध्य भाग को किस नाम से जाना जाता है? प्रकाश, बिंब, त्रिज्या या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी। अगर आपका इनमें से कोई नहीं होगा तो दोस्तों क्या होगा? केंद्र या वक्रता केंद्र आप लोग याद रखेंगे। केंद्र, इसका राइट आंसर केंद्र व या वक्रता, वक्रता केंद्र आपका राइट आंसर होगा option number D. Next question है कि गिरते हुए तत्व की क्या विशेषता होती है? गिरते हुए तत्व की क्या विशेषता होती है? गुरुत्वाकर्षण, त्वरण, चाल या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट अठारह का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी त्वरण। नेक्स्ट क्वेश्चन तरफ बढ़ते हैं, सबसे हल्की धातु का नाम बताओ। आपको सबसे हल्की धातु का नाम बताना है, सोडियम, लिथियम, मैग्नीशियम या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे हल्की धातु क्या है? Lithium, option B correct answer होगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पे बीस है कि किसी सेल का सही ई एम एफ मापन वाले यंत्र को क्या कहते हैं? किसी सेल का सही ई एम एफ मापने वाले यंत्र को क्या कहते हैं? Gauss meter, volt meter, potentiometer या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर बीस का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी पोटेशियोमीटर कहा जाता है। ऑप्शन सी राइट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिकीय संलयन किस क्रिया होती है? नाभिकीय संलयन क्रिया होती है hydrogen bomb, neutron bomb, neutron bomb, nuclear reactor या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस का राइट आंसर होगा hydrogen bomb, option A. Option A आपका नाभिकीय संलयन क्रिया क्या होती है? Hydrogen bomb. Next question है, स्तनधारी जीव किनसे विकसित हुए? स्तनधारी जीव किससे विकसित हुए? सरीसृप से, उभयचर से, मछलियाँ से या फिर इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर बाईस का राइट आंसर क्या बनने वाला है? सरीसृप से, ऑप्शन ए।
जीवधारी जो कि स्तनधारी जीव क्या है, किससे विकसित हुए हैं? तो सरीसृप से विकसित हुए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि चर्म, चर्म के ऊपरी परत को क्या कहते हैं? चर्म के ऊपरी परत को क्या कहते हैं? एपिडर्मिस, डर्मिस, कोरेक्टेक्स या फिर क्यूटिकल, या फिर क्यूटिकल। क्वेश्चन नंबर तेईस का राइट आंसर होगा epidermis, option A right answer बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यकृत द्वारा स्राव किया गया बाइल कहाँ पे जमा होता है? यकृत द्वारा स्राव किया गया बाइल कहाँ पे जमा होता है? यकृत, गाल ब्लाडर या फिर आपका फेफड़ा या फिर इसमें से कोई नहीं, गाल ब्लाडर या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर चौबीस का राइट आंसर होगा आपका ऑप्शन ए, गाल ब्लाडर आपका राइट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से, निम्नलिखित में से किसमें कार्बोहाइड्रेट सबसे अधिक पाया जाता है? चावल में, गेहूं में, मांस में या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। निम्नलिखित में सबसे ज़्यादा कार्बोहाइड्रेट किसमें पाया जाता है? तो क्वेश्चन नंबर पच्चीस का राइट आंसर होगा चावल में, जो कि आपका ऑप्शन ए राइट आंसर यहाँ पे होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आपका छब्बीस। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है कि खून के प्रचलन की खोज किसने की थी? खून के प्रचलन की खोज किसने की थी? डार्विन ने, हार्वे ने, लैमार्क या इनमें से कोई नहीं, या इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स का राइट आंसर होगा हार्वे ने, ऑप्शन बी करेक्ट आंसर बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि यदि किसी घोल के H प्लस को दस गुना बढ़ाया जाता है तो पीएच क्या होगा? यदि किसी घोल के H प्लस को दस गुना बढ़ाया जाता है तो पीएच क्या होगा? एक से बढ़ेगा, एक से घटेगा, कोई बदलाव नहीं या इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर बनेगा आपका यहाँ पे एक से घटेगा, एक से घटेगा, करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन की निम्न में से सबसे ज़्यादा हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसमें पा, पाया जाता है? हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसमें पाया जाता है? तो राइट आंसर क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस का राइट आंसर होगा H F, H F. Next question है, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका कि पेशाब में शक्कर यानी ग्लूकोज का पता लगाने के लिए किस प्रतिकर्मी, प्रतिकर्मी का उपयोग किया जाता है? किस प्रतिकर्मी का उपयोग किया जाता है? टॉलेंस, वेवर्स, ब्रेडियस या फिर फेलिंग्स। आपको इसका आंसर करना, राइट आंसर क्या बनेगा? क्वेश्चन नंबर उनतीस का राइट आंसर होगा आपका option C Bredius. Next question है क्वेश्चन आपका यहाँ पे तीस है। क्वेश्चन नंबर तीस का करेक्ट आंसर करना है कि निम्नलिखित में से कौन विद्युत का कुचालक है। इसका आपका होमवर्क में क्वेश्चन देना, आंसर देना। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा। अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।